आज हम चुनाव और बेरोजगारी के बीच की जो कड़ी उस पर बात करते हैं, उसकी चर्चा के लिए आज हम आपके सामने आए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि भारतीय चुनाव व्यवस्था और एक बेरोजगार के बीच की जो कड़ी उसको सुलझाने के लिए लगातार कई दिनों से लोगों ने कमेंट किया, कई बार फ़ोन किया गया, सर वीडियोज बनाइए। तो आज मैं आपके सामने आया हूँ कि अब अंतिम चरणों का मतदान बचा हुआ है। तो पहले चर्चा करते हैं, इस समय लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है। इस महापर्व में ये प्रत्येक 5 वर्ष के बाद आता है, किंतु अगर हम गहराई से इसको देखने का प्रयास करें तो कहीं ना कहीं हमें 1 से 2 साल के अंतराल पर यह देखने को मिल जाता है। कभी पंचायत चुनाव के रूप में, कहीं नगर निगम के चुनाव के रूप में, कहीं विधानसभा के चुनाव के रूप में और कहीं लोकसभा के चुनाव के रूप में। मतलब यह त्यौहार कभी न कभी 1 से 2 साल के अंतराल पर हमारे आपके बीच आता रहता है और जाता रहता है। अब बात करते हैं इस चुनाव व्यवस्था की और एक आम आदमी की और एक आपकी बात है। आप कहाँ है, चुनाव कहाँ है। सबसे पहले हम ये देखते हैं, हम देखने का प्रयास करते हैं आखिर इस चुनाव या देश में अभी तक के जितने भी चुनाव हुए, मतलब 16 लोकसभा के चुनाव हो चुकी हैं, लेकिन हर बार एक नया मुद्दा होता है और इस नए मुद्दे में जो पिसता है, जो इसके बीच की जो व्यक्ति है, वो एक बेरोजगार युवा। वो बेरोजगार युवा के क्या ऐसी कारण है, क्या ऐसी बातें हैं जो इस धुरी पर सदैव पिसता रह जाता है। इसका छोटा सा एक क्लू लेकर मैं आया हूँ। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, शायद आपको भी मेरी बातें समझ में आए। देखिए, जब भी चुनाव की बात होती है, चुनाव के समय बहुत सारे नेतागण हमारे पास, आपके पास नए नए प्रपोजल लेकर, नए नए योजनाएं का शिलान्यास लेकर, नए नए योजनाओं की मैनिफेस्टो लेकर हमारे सामने आते हैं, हमें गुमराह करते हैं और हम मतदान करते हैं। कभी जात के नाम पे, कभी धर्म के नाम पे, कभी रोजगार के नाम पे, कभी विकास के नाम पे, कभी गरीबी हटाओ के नाम पे, कभी पेंशन के नाम पे, कभी बेरोजगारी भत्ता के नाम पे, मतलब कई तरह से ये नए नए बार नए नए तरीके से हमें लाते हैं, लुभाते हैं और हम इन्हें वोट देते हैं। और ये 5 साल राज करने के बाद जब फिर चुनाव आता है तो हमारे आपके बीच दिखाई देते हैं। क्या आपने कभी अनुभव किया है कि आपके बीच जो रहने वाले जो सांसद चुनाव के समय लगातार आपके साथ जुड़े रहते हैं, आपके आसपास रहते हैं, वो अचानक चुनाव खत्म होने के बाद क्यों चले जाते हैं? क्यों वो बेरोजगारी नामक शब्द भूल जाते हैं? क्यों ये भूल जाते हैं जिस बातों को लेकर, जिस काम को लेकर वो आपके बीच आए थे, जिसके नाते वो चुनाव लड़े थे, जिसके नाते वो चुनाव जीते थे, आखिर क्या ऐसा कारण है कि अब उससे वो दूरी बनाते हुए जा रहे हैं? आ जाते हैं इस पर छोटा सा मैंने एक सर्वे किया, उस सर्वे को मैं आपको बताता हूँ। चलिए, जैसे कि किसी व्यक्ति को सांसद बनने के लिए संविधान में जो नियम दिए गए हैं कि किसी व्यक्ति को 25 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, पागल या दिवालिया ना हो, किसी लाभ के पद पर ना हो, और यदि लाभ के पद पर जिस दिन उसका शपथ ग्रहण हो, मतलब जिस दिन वो पद ग्रहण करेगा उस दिन उसका पद रिक्त माना जाएगा। इसी पे चर्चा करने के बाद एक बात और उठती है कि यदि आप लोकसभा का चुनाव लड़ रहे हैं तो आप चुनाव खर्च में 70 लाख रुपए से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते। ये चुनाव आयोग के आंकड़े हैं, 70 लाख रुपए से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते। और बात है, जबकि चुनाव आयोग का आंकड़ा आप जानते होंगे लोग कितना खर्च करते हैं, आप तो शायद मुझसे बेहतर जानते होंगे। कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि जो प्रत्याशियों के टिकट वितरण होते हैं वो भी 10 से 15 करोड़ रुपए जिनके पास होते हैं उन्हीं को टिकट मिलते हैं। लेकिन ये सच्चाई कहाँ तक है मैं इस बात को नहीं जानता, लेकिन ऐसा लोग कहते हैं। तो एक छोटा सा बात हम लेकर आपके सामने आए हैं कि देश में 543 सदस्य हैं किसके, लोकसभा के। अगर 70 लाख रुपया खर्च कर रहा है एक एक सांसद, तो गुणे 543 खर्च करिएगा, देखिएगा उसमें कितना चुनाव का खर्च आता है। दूसरी बात अगर आते हैं, अगर 5 प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं, 70 लाख रुपए खर्च कर रहे हैं, गुणे 543 संसदीय क्षेत्र में 3 ही मानते हैं, 3, तो देख लीजिएगा, ये गुणा करके देखिएगा, एक सामने आपके आश्चर्यजनक आंकड़ा आएगा। वो आंकड़ा इतना आश्चर्यजनक होगा, आपको लगे इतने में तो किसी राज्य का बजट भी पेश होता होगा। तो अब आते हैं कि अगर कोई भी सांसद या विधायक अगर इतना पैसा लगा कर वो चुनाव लड़ेगा, तो चुनाव जीतने के बाद उसकी सैलरी जो होगी 50,000 रुपये पर मंथ, माने 12 महीने की 60 लाख और 5 साल में 30 लाख रुपए। अगर वो इतना पैसा इन्वेस्ट करके आएगा, लगभग लोग बताते हैं जैसा कि एक लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो चुनावी खर्च होता है 15 से 20 करोड़ रुपए, ऐसा मैंने सुना है, शायद आपने भी सुना होगा। तो 20 करोड़ रुपए लगा के कोई 30 लाख रुपए लेने आएगा, इसका मतलब चुनाव जीतने के बाद वो तरह तरह के कई प्रकार के करप्शन, भ्रष्टाचार करेगा। क्यों? ताकि वो अपनी झोली भर सके। इस उद्देश्य से क्या करेगा, वो इतना पैसा इन्वेस्ट करेगा, मतलब इतना पैसा लगाएगा ताकि वो चुनाव जीतने के बाद इतना पैसा क्या करे, धन उगाही कर सके। फिर हम आप जनता, हम किस आधार पर किसी सांसद, किसी विधायक के ऊपर ये कह सकते हैं इन्होंने हमारे देश में काम नहीं किया। अब आते हैं काम की बात करते हैं, हमारे देश की कुछ नीडेड है, अगर वो हमें मिल जाएंगी तो फिर चुनाव में जो वादे करते हैं उसका कोई, देखिए एक आम इंसान को क्या चाहिए, अच्छी शिक्षा व्यवस्था चाहिए। एक आम इंसान को क्या चाहिए, एक अच्छी शिक्षा व्यवस्था चाहिए, मतलब एक अच्छा स्कूल चाहिए। दूसरा, स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी चाहिए, स्वास्थ्य सेवा अच्छी हो। तीसरी, सड़क अच्छी हो और बिजली पानी, माने 5 ऐसी आधारभूत सुविधाएं हैं जो कि HDI के मापन में रखा जाए तो भी, और हमारे भी व्यक्ति, एक अच्छी सड़क, स्वच्छ पानी, हॉस्पिटलिटी, एजुकेशन और एक क्या था अभी भूल गए हम। तो इन सभी चीजों की जरूरत एक आम इंसान को पड़ती है। इसके अलावा व्यक्ति को क्या चाहिए, खुद कमाता खुद खाता, विकास किस चिड़िया का नाम है। अब आप मेहनत करते हैं, आप दिन रात मेहनत करके एक करते हैं और अपना विकास कर रहे हैं, अपना भवन निर्माण कर रहे हैं, तो सरकार इसका टुकड़ा ठोकती है अपने सर पर कि मैंने विकास किया। क्या आपको लगता है कि आपके घर बनवाने में किसकी अहम भूमिका थी? आपने मेहनत किया, दिन रात एक किया, इस बेरोजगारी की होड़ में भी आप अपनी जिंदगी का बेहतर दिए, उसके बाद आपने पाई पाई इकट्ठा करके आप अपना विकास किए। तो सरकार कहती है देश का विकास हो रहा है। आज से नहीं, ये 50 साल से चला रहा है। आज की बात नहीं है कि आज की विकास की बात करें, 50 साल से विकास की बात इस तरह से करते आ रहे हैं। तो कहने का मतलब है, एक लाइन में हम ये कह सकते हैं या स्पष्ट होता है कि अगर हमारी मूलभूत आवश्यकता हमें मिल जाएंगी तो फिर वोट मांगने के लिए वो किस तरह हमारे पास आएंगे। दूसरी बात हम आते हैं, दूसरे टॉपिक पर आते हैं इसी बात के। अब आते हैं बेरोजगारी के आलम पे, आखिर ये चीजें हमारी पूरी क्यों नहीं होती। अचानक एक दिन मैं सड़क पे जा रहा था, टोल टैक्स जानते होंगे, टोल टैक्स पे टोल के लिए रोका गया, तो मैंने पूछ ही लिया कि सर ये बताइए टोल टैक्स किसका? उन्होंने कहा सड़क पर चलने का। मैंने कहा जब मैंने गाड़ियां ली थी या जब गाड़ी खरीदा गया था उस समय तो उसमें टैक्स दिया गया था अचानक, फिर ये कैसा टैक्स? कहने नहीं, ये अच्छी सड़क पर चलने का टैक्स है। बात को ध्यान समझिएगा, उन्होंने कहा ये अच्छी सड़क पर चलने का टैक्स है। अगर मैं खराब सड़क पर चलने का, मैंने गाड़ी खरीदते समय, मैंने जिस व्यक्ति गाड़ी थी उसने खरीदते समय एक बार टैक्स पे किया था, उसके बाद अच्छी सड़क पर चलने का अलग से टैक्स देना होगा। कहने का मतलब भैया वो कंपनी को, किसी कंपनी को, फॉरेन कंपनी, किसी विदेशी कंपनी को क्या दिया था, ठेका दे दिया था, वो उस पर निर्माण करती है, उसके बाद तब तक टैक्स वसूलती है जब तक सड़क के पैसे नहीं आ जाते। तो फिर विकास किस चिड़िया का नाम है? हम आदमी, भारत का प्रत्येक नागरिक टैक्स भरता है। और ये बात यूनिवर्सल ट्रूथ है कि हर व्यक्ति जो भी दिन भर में उपभोग करता है वो टैक्स भरता है। टैक्स का पैसा कहाँ जाता है? हर, चाहे हम बेरोजगार हैं, मोबाइल में रिचार्ज करा रहे हैं, कलम खरीद रहे हैं, किताब खरीद रहे हैं, कुछ भी खरीद रहे हैं, एवरीथिंग कुछ भी खरीद रहे हैं, तो हम क्या करते हैं, गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं। वो टैक्स कहाँ जाता है पता है? सरकार मनरेगा योजना लाती है, मनरेगा योजना, उस पर लगभग 40,000 करोड़ रुपया खर्च करती है। अब बताइए 40,000 रुपया खर्च करके वो क्या करते हैं, पलायन को रोकते हैं। अगर उसी 40,000 रुपए का कोई फैक्ट्री या कोई प्लांट लगा दिया जाए किसी स्थान पर, अगर फैक्ट्री या प्लांट लगा दिया जाए तो उस स्थान पर तो वहां पे किसी भी चीज की उत्पादन होगा, चाहे आप रडार के लिए लगाए, किसी दवा के लिए लगाए, कंबल, तकिया, पंखा, जो भी बनवाया, तो उससे क्या होगा, उत्पादन होगा। एक बात। दूसरी बात, वहां पे रोजगार मिलेंगे। बीटेक किया बंदा, आठ तक वाला चपरासी के लिए, गार्ड के लिए, पुलिस के लिए, हर प्रकार की जॉब मिलेगी। तो लोग जॉब के लिए वहां जाएंगे। पहले तो उस स्थान को बनाने के लिए लोग लगेंगे, मजदूर लगेंगे, वो उसको बनाएंगे। फिर वहां पे क्या होगा, बन गया, बनने के बाद अगला कदम क्या होगा, अगला कदम उसको रोजगार मिलेंगे। लोग रोजगार के लिए जाएंगे तो फिर उनको खाने के लिए सब्जी चाहिए, सब्जी वाला जाएगा, पान वाला जाएगा, चाय वाला जाएगा, साइकिल वाला जाएगा, ट्रक वाला जाएगा, फिर वो रहने के लिए जगह लेंगे, वहां रोजगार। मतलब एक ऐसा स्थान जो पूरी तरह से क्या बन चुका था, एक मरुस्थल का रूप ले रहा था, या पूरी तरह से जर्जर था, या जर्जर कहना तो उचित नहीं, जो पूरी तरह से खाली पड़ा हुआ था, उस स्थान पर जनसंख्या निवास करना शुरू कर देती है, उस पर लोग रहना शुरू करते हैं। फिर देश क्या करेगा, उसको बेचेगा, तो देश को भी फायदा होगा और देश में बेरोजगारी कम होगी। हम अब 2000 4000 रुपए के लालच में, बेरोजगारी भत्ता के लालच में हम क्या करते हैं, किसी भी व्यक्ति को वोट देते हैं। आपको पता है बेरोजगारी जो हमें मिलती है वो देश में मुद्रा स्फीति बढ़ाती है, और मुद्रा स्फीति क्या करती है आपको ये भी पता होगा, देश में महंगाई बढ़ाती है, और महंगाई किसी गरीब व्यक्ति के लिए, किसी बेरोजगार व्यक्ति की कमर तोड़ देती है, क्योंकि उनकी इनकम नहीं होती, इनकम सीमित होती है, वस्तु का मूल्य बढ़ता है, क्या करेंगे, बचत कम हो जाती है, तो इससे रीढ़ टूट जाती है। तो कहीं ना कहीं बेरोजगारी बढ़ाने में हमारी जो सरकारें आ रही हैं, चाहे कोई भी पार्टी की सरकार हो, इन सभी का सबसे अहम रोल है। वो ये नहीं चाहती हमारे देश के युवा रोजगार हो। अगर हमको रोजगार मिल गया, अच्छी सड़कें मिल जाए, पानी मिल जाए, बिजली मिल जाए, स्वास्थ्य मिल जाए, तो फिर वो किस आधार पर हमसे वोट मांगने आएंगे? उनका भी कोई आधार बचना चाहिए ताकि वो बहुत 3 साल 2 साल के बाद है तो 5 साल, 3 साल 2 साल के बाद वो हमसे वोट मांगने आए। तो इसलिए वो ये चीजें हम तक अभी दूर रख रहे हैं। और हम आप कहते हैं सरकार भ्रष्टाचार है, सरकार नहीं भ्रष्टाचार है, आप भी भ्रष्टाचारी, हम भी भ्रष्टाचारी हैं। कहते हैं कि हमको मौका नहीं मिला। आप भी किसी विभाग में जाते हैं तो क्या करते हैं? आजकल लोग शादियों के लिए ये नहीं पूछते आपकी सैलरी कितनी है, पूछते बेटा ऊपर से कितना कमा। तो ये आम जनधारणा की भाषा है। आप जाते कि गाड़ी अगर पलट गई है तो लोग ड्राइवर को छोड़ेंगे, पहले गाड़ी को लूटना शुरू करते। जैसा मैंने देखा, एक्सीडेंट होते हुए देखा, लोग उसकी अंगूठी निकाल लेते, मोबाइल लेके भाग रहे थे। मतलब कोई व्यक्ति जिंदगी जा रहा है तो लोग कहते हैं लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में। लेकिन मैं कहता हूं इस चुनाव में, इस चुनाव के उत्सव में इंसानियत खतरे में है। इंसान इंसान को नहीं पहचान रहा है, वो ये भूल जा रहा है मैं जिस देश से चुनाव लड़ के आ रहा हूँ, जिस जनता के सामने मैं हाथ फैला के वोट मांगता हूँ, उस जनता के लिए मैं 5 साल एक बार भी ये नहीं सोचता कि इसमें से मेरा कमीशन कम हो जाए। तो इस बात के लिए हम कह सकते हैं कि जिस समाजवादी अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था जैसा प्रतीत होता है। लोग अपने विकास की बात करते हैं। कोई मंत्री या विधायक होता है तो गांव का प्रधान देख लीजिए, वो जब प्रधान बनने के बाद क्या क्या करता है। एक होमगार्ड को कभी देख लीजिए गौर से, बेचारा पूरी दिन भर खड़ी दोपहरिया में मेहनत करता है, लेकिन फिर भी कभी जरा नजदीक से गौर से देखिए, आपको ये पता चलेगा भ्रष्टाचार कहते हैं। भ्रष्टाचार को हम बढ़ावा देते हैं। बड़ी सी लाइन लगी होती है ना, हम जाके परिचय बताते हैं मैं कौन हूं, मैं दुर्गेश जायसवाल, ताकि मेरा नंबर पहले आ जाए, और हम चिल्लाते हैं देश में भ्रष्टाचार हो रहा है। नंबर आने के लिए मैं जाता हूं मेरा, ताकि मेरा नंबर जल्दी आ जाए, मुझे लाइन ना लगानी पड़े, तो वहां वो भ्रष्टाचार नहीं है। रास्ते में जा रहे हैं, 100 रुपए गिरा तो उठा लेते, ये नहीं पूछते किसका है, वो भ्रष्टाचार नहीं है। ऐसा कहीं हमें मौका नहीं मिला। तो यह भी कहना गलत नहीं है कि भ्रष्टाचार में सम्मिलित प्रत्येक व्यक्ति है, और इस भ्रष्टाचार की चरम इतना हो चुका है, इससे इंसानियत शर्मसार हो गई। आप कहते हैं तो संविधान खतरे में, आप कहते हैं लोकतंत्र खतरे में, आप कहते हैं मीडिया खतरे में, लेकिन क्या भी कभी सोचा आपने इस समय इंसानियत खतरे में? ये लोग भूल जाते हैं कि जिन जनता से मैं ये बड़े बड़े वादे करके लाता हूँ, वोट लेकर आता हूँ, आज चुनाव जीत गया, चुनाव जीतने के बाद वो 5 साल बीत जाते हैं, 4 साल, 4.5 साल बाद अगर उन्हें पुनः टिकट मिलता है तो हमारे आपके बीच आते हैं और कहते हैं इस बार हमें जिताइए, हम आपके लिए ये ये काम करेंगे। क्या आपको लगता है कि हर बार जब भी वो चुनाव जीत कर जाएंगे क्या वो पुनः आपको दर्शन देने आएंगे? नहीं आएंगे। इतिहास गवाह है, एक दिन की बात नहीं, इतिहास गवाह। बड़े बड़े नेताओं की बात करते हैं, छोटे छोटे नेताओं की बात करते हैं, यहाँ तक कि जो सभासदी के चुनाव लड़ते हैं, जो ग्राम पंचायत की मुखिया का चुनाव लड़ते हैं, उनकी बात करते हैं। चुनाव जीतने के बाद उनके बोल बदल जाते हैं। गलती सरकार करती, सजा जनता भुगता। हम जैसे बेरोजगार बोलते हैं, शिक्षक भर्ती की बात करते हैं 69,000 59,500 में आप गलतियां करते हैं, उसकी सजा कौन भोगेगा? 10-10 बताइए, आप द्वारा पेपर बनाए जाते हैं, आपकी संस्था पीएनपी, अगर शिक्षक भर्ती की बात करें, पीएनपी टेट की पेपर बनाती है, उसमें प्रश्न गलत बनाते हैं। प्रश्न गलत बना रही जिम्मेदारी आपकी है कि जन लड़के की है? किसकी? आपकी है कि जन लड़के की है? जिस व्यक्ति ने गलत किया आपकी जिम्मेदारी होती है। लेकिन आप क्या करते हैं पता है? प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 100 रुपया का टर्न डीडी लगा के हमारे पास भेजिए, तब जाके हम आपका क्वेश्चन एक्सेप्ट करेंगे, गलत है। माने एक बार हमने फॉर्म भरा आपको परीक्षा देने के लिए, आप क्वेश्चन गलत डाल रहे हैं, आपत्ति करने का फिर हम आपको पैसा दें। माने कमाने का, जनता को लूटने का इससे आसान, बेरोजगार को लूटने का इससे आसान कोई तरीका नहीं है। अब क्वेश्चन गलत करने के लिए 5 का अगर हमने डीडी लगा के भेजा, फिर 3 मानेंगे, 2 के लिए हम कोर्ट जाए, तो मतलब भर्ती रुकेगी। आप तो काफी समय के बाद किस तरह भर्ती आती है, लोगों के नौनिहाल के मुंह पे, माँ बाप के, बेरोजगारों के चेहरे पे खुशी आती है कि हाँ मैं दिन रात मेहनत करूंगा, मुझे भी जॉब मिलेगी, मैं भी अध्यापक हो जाऊंगा। लेकिन यहाँ कौन बताए, परीक्षा खत्म नहीं हुई, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट करने के बाद 1 साल के बाद कभी ये आता है, एक मामला क्लियर हुआ एक कोर्ट से, अगली कोर्ट में जाना है, फिर वहां सुपर टेट की बात आती है। भैया जी ये बताइए, क्वेश्चन आप गलत बनाते हैं तो जिम्मेदारी किसकी है? मेरी है, बेरोजगार की है? नहीं, आपकी जिम्मेदारी बनती है। आप सरकार है, आप बैठे हैं, लोग आपको कहेंगे और आप क्या करते हैं, हाथ पे हाथ धर के बैठे रहते हैं, कहते हैं आपत्ति आएगी, आपत्तियों का मिलान की जाएगी और हम निस्तारण करेंगे। आप विज्ञप्ति जारी करते हैं। आखिर बताइए 69,000 शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों की क्या गलती थी? आप बताइए, खुलकर बताइए, अभ्यर्थी ने क्या किया? आपने जो जो रखा, आपने कहा यूपी टेट पास करना है, लोगों ने यूपी टेट पास किया, सुपर टेट रखना, सुपर टेट पास किया, फिर आखिर क्यों भर्ती फंसी पड़ी है? आपकी गलती है, आपके अधिकारियों की गलती है। सजा कौन भुगत रहा है? सजा कौन भुगत रहा है? अधिकारी अगर आपकी गलती करते हैं तो हम वैसे बेरोजगार इसकी सजा भुगत रहे हैं। ये एक भर्ती की बात नहीं करते हैं, लोग प्राय पेपर आउट होते हैं, पेपर आउट हो रहे हैं। आखिर पेपर आउट होना ये किसकी नाकामी है? हम जैसे बेरोजगारों की, या ये काम किसका? हम जैसे बेरोजगार पेपर किसी को ठीक करेंगे? कुछ तो सच्चाई रहती है, ऐसी नहीं है। इसका मतलब कमियां हैं, उस कमियों को तलाशिए। हम वोट देने निकलेंगे, हम किसको वोट दें? तो मेरा दिल तो ये कहता है हम किसको वोट दें, सब तो एक जैसे हैं, कोई अलग नहीं है, कोई भी अलग नहीं, सबकी एक ही बोलबाला है, सबकी एक ही काम है, कोई एक दूसरे से अलग नहीं है। कोई जात के नाम पे, कोई धर्म के नाम पे, कोई विकास के नाम पे, कोई रीजन के नाम पे, हर व्यक्ति गुमराह कर रहा है केवल केवल ताकि वो लाल कारपेट पे पैदल चल सके, इसलिए नहीं देश का विकास करे। अभी गठबंधन जब होती है ना, गठबंधन में सरकारें बनती हैं तो लोग पता है क्या करते हैं, हमें ये मंत्रालय चाहिए, वो मंत्रालय चाहिए। कभी दिल पर हाथ रख के सोचिएगा, वो मंत्रालय आपके विकास के लिए मांगते हैं, अपने विकास के लिए मांगते हैं। अभी देखिएगा आता है फला को ये मंत्री बनाया गया, उनको ये मंत्री बनाया गया। क्या मंत्रालय बनाने का उद्देश्य देश का विकास करना होता है? आपने सुना होगा ये घोटाले हुए, वो घोटाले हुए। घोटाले कहाँ से होते हैं? ये कोई बेरोजगार नहीं करता, पॉलिसी बनती नहीं तब से ही वो पता चल जाता है इसमें कौन कौन किसका किसका कितना हिस्सा लगेगा। माने पॉलिसी जमीन पर नहीं उतरी, पहले बंटवारा हो जाता है। सड़क बनती है, देखिए कभी <coughs> वास्तव में जितना गवर्नमेंट पैसा देती है हमारे देश की सरकार, अगर उस तरह सड़क बन जाए, कई वर्षों तो उसमें गड्ढे ना पड़े। लेकिन क्या करेंगे, इतने चैन बने हुए हैं। ऐसा मैं नहीं कहता, ऐसे हमारे देश के कई प्रधानमंत्रियों ने कहा है। तो फिर आप ऐसा कर रहे हैं, आपने इस राजनीति के चक्कर में आप सभी लोग इस हद तक ला दिए हैं कि इंसानियत मर चुका है। एक मित्र दूसरे मित्र के अंदर वो चिंगारी डाल दी गई है कि वह इस राजनीति में, इस लोकतंत्र के पर्व पे एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि आप लोगों ने ऐसे जहर घोल दिए हैं। क्या कभी आपने ये नहीं सोचा कि इस देश का युवा क्या करेगा? क्या आप जिस देश के युवा के साथ इतनी ज्यादा खिलवाड़ हो रही है, क्या कभी सोचा आपने कि हम आजाद देश में निवास करते हैं? क्या आजाद देश में निवास करने के लिए क्या ये रूल होते हैं? क्या हम रोजगार के लिए सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट करें? क्या मेरे सरकार का ये दायित्व नहीं होता कि हमारे लिए रोजगार का सृजन करे? क्या ये हमारे सरकार का दायित्व नहीं होता अगर उसके राज्य में, उसके देश में अगर हमने जन्म लिया, उस देश के नागरिक हैं, तो क्या उसका कोई कर्तव्य नहीं बनता हमारे लिए? क्या हम जैसे, आप जैसे पढ़े लिखों के लिए क्या ये उचित नहीं है कि उसके लिए रोजगार के चंद चवन्नी ना फेंक कर एक रोजगार की ठोस स्तंभ लगाई जाए, कोई एक ऐसी फैक्ट्री, ऐसी प्लांट ना लगाया जाए जहां से उत्पादन भी हो, रोजगार के साधन भी खुले और देश में हमारी फॉरेन करेंसी भी बढ़े? क्या ऐसा आप लोगों को विचार नहीं आता? आता है, लेकिन आप लोग ये सोचते हैं अगली पंचवर्षीय में आप चुनाव कैसे जीतेंगे। आता होगा आपके दिल में, आप भी जानते हैं कि मैं देश का कुछ कर सकता हूं, लेकिन आपको फिर ये होता है कि ऐसा करते करते फिर अगली चुनाव आ जाएगी, मैं वोट मांगने कैसे जाऊंगा, मैं कैसे कहूंगा मुझे वोट चाहिए। तो इसलिए आपको एक आधार चाहिए ना। तो आपके वोट मांगने के चक्कर में, आपके सरकार बनाने के चक्कर में हम जैसे युवा कब तक लात खाते रहेंगे, कब तक सड़क पर घूमते रहते। पता है, एक परीक्षा देने के बाद जब दूसरी परीक्षा की बारी आती है तो वो पता चला सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट आदमी पढ़ना छोड़ देता है। इसके बाद परिवार कितना दबाव हो जाता है, वह व्यक्ति 4000 5000 रुपए कमाने के लिए निकल जाता है। अब जितनी भी सरकार है, जितने भी लोगों ने अपना मैनिफेस्टो जारी किया है, जरा उसको पढ़ के अपने दिल पर वो हाथ रखकर एक बात ये सोचे, या आप सोचिए, क्या वो उसमें से कितना पूरा कर सकते हैं? अगर वो पूरा कर देंगे तो अगली बार वोट कैसे मांगेंगे? कहने का मिला जुला के मतलब यह है कि हम भारतीय जो नागरिक हैं, जो हम वोटर हैं, वो जो नेता हैं वो हमें मूर्ख समझते हैं। उन्हें वो लगता है कि 5 साल 4 साल इनको लूट खाओ, तो आगामी जब 6 महीना बचता है जिनको उंगली पकड़ा दो, इन्हें चवन्नी चढ़ा दो, इन्हें थोड़ा सा सिक्के लुटा दो, और ये क्या करेंगे, ये खूब नाचेंगे और नाचते हुए वोट देंगे और ये फिर 5 साल देश पर राज करेंगे। ऐसा आज से नहीं हो रहा है, ये भारत आज़ादी से हो रहा है। और सभी पार्टियां, ऐसा कोई पार्टी नहीं है, ऐसे कोई राजनेता नहीं है जो ये दिल पर हाथ रख के कह सके कि वास्तव में उन्होंने जो काम किया है वो देश हित के लिए किया है और वो इसी तरह देश हित के लिए करेंगे। देश हित कहने से नहीं होता, करने से होता है। कोई जात के नाम पे है, कोई कह रहा है संविधान खतरे में, कोई कहता है लोकतंत्र खतरे में। क्या कभी सोचा आपने, आपके चक्कर में, आप माने आप नेताओं के चक्कर में इंसानियत कितने खतरे में है, बेरोजगारी कितने खतरे में है। आपकी वजह से हम जैसे युवाओं, पढ़े लिखे युवाओं का हाल क्या हो गया है। आपके लिए नारे लगाएं, पढ़ लिख के आपके लिए नारे लगाएं, यही चाहते हैं आप सब। इसलिए आप वोट मांगने जब हमारे दरवाजे पे आते हैं, जब वोट की बात करते हैं तो कलेजा जल उठता है ये सोचकर कि आप किस मुंह से वोट मांगते हैं। क्या आपने कभी सोचा नहीं है कि आप जिससे वोट मांगने आए हैं, जिस देश पे राज करने की बात करते हैं, आपने उसके लिए क्या सोचा? आपने पहले ही सोच लिया चुनाव जीतने के बाद पहले ये करूंगा, फिर ये करूंगा, फिर ये ठेका इनको देना, वो ठेका उनको देना, यहाँ से निधि आएगी, इसमें इतना कमीशन चाहिए। आपने पहले ही सोच लिया है। सोचे भी क्यों ना भैया, सोचे भी क्यों ना। हम छोटी सी नौकरी के लिए जब फॉर्म भरते तो हमारे 50 और मान हो जाते हैं कि कितना ऊपर से आता है, तो आप क्यों ना सोचें। तो अगर हम आपको वोट देते हैं तो हमसे बड़ा कोई मूर्ख नहीं है। लेकिन वोट किसको दें, फिर प्रश्न उठता है, वोट किसको दें? तो वोट आप उसको दीजिएगा, दिल पर हाथ रखिएगा, जिसको लगेगा कि वास्तव में इससे आपका हित होगा या आपकी बातें सुनेगा। आप सांसद चुनते हैं कि प्रधानमंत्री आपके ऊपर है, क्योंकि आप सांसद भी चुन सकते हैं और अपना प्रधानमंत्री भी चुन सकते हैं, दोनों आपके लिए, लेकिन एक ही वोट से। तो आपके ऊपर है, आपको एक सांसद चुनना है, एक प्रधानमंत्री चुनना है कि क्या चुनना है वो आपके ऊपर है। लेकिन बस यही बात है कि फिर चुनाव होगा, फिर लोग जीत कराएंगे, चाहे जैसे भी जीतेंगे, फिर बीच में जनता पिसी जाएगी, बेरोजगार मारा जाएगा, चाहे जो भी सरकार बने। हो सकता है अगर सरकार गठबंधन की बन जाए जैसा लोग कह रहे हैं, तो फिर मध्यावधि चुनाव होगा। चुनाव खर्च जो गिरता है, इतनी रुपया जो चुनाव का खर्च आता है, वो किसके जिम्मे जाता है पता है? वो भी जनता का पैसा है। अगर वो एसी में घूमते हैं, एसी में चलते हैं, उतनी सुरक्षा जो होती है वो हमारा पैसा, आपका पैसा। उनकी रैली में धूप में तपते हैं, वो एसी में खड़े होते हैं, वो मेरा पैसा होता है, वो आपका पैसा होता है, जनता का पैसा होता है। वो 125 करोड़ देशवासी जो है उनके पैसे हैं, चाहे जो भी मंत्री हो, चाहे जो भी नेता हो, जितनी भी वो, आप बताइए 50,000 रुपये उनकी तनख्वाह होती है, 5 गाड़ियां उनकी चलती हैं और एक एक गाड़ी की कीमत 40 लाख रुपए से कम नहीं होती होगी। आखिर कहाँ से आते हैं पैसे, कहाँ से आते हैं?
हमारा शोषण कर कर, आपका शोषण कर कर, बेरोजगारों को मारकर, इंसानियत को मारकर उनके पास पैसे आते हैं। आज इंसान इंसान के खून का प्यासा है। एक दूसरे से लोग झूठ बोल रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, कहते हैं कि हम आपके साथ हैं, हम तो नहीं, मेरी शरीर जा रही है, मेरा आत्मा तो आपके पास है। ऐसे ऐसे दुनिया में लोग हैं जो इतनी बड़ी बड़ी बातें आपके लिए कहते हैं, फिर अचानक ऐसे बदलते हैं जैसे ये भी नहीं लगता कि मौसम बदल रहा है। मौसम को वही बदलने में टाइम लगता है, लेकिन इंसान को नहीं। इसलिए हम ये कह सकते हैं देश में संविधान खतरे में हो ना हो, लोकतंत्र खतरे में हो ना हो, लेकिन इनके चक्कर में इंसानियत जरूर खतरे में है। और इंसानियत को बचाने के लिए आपको आगे आना पड़ेगा और आपको अपने मत का मूल्य समझना होगा और आपको देश का एक सांसद, देश के लिए एक प्रधानमंत्री चुनना होगा, वो आपके ऊपर है। क्योंकि हम जिन सांसदों को वोट करते हैं इस बात की गारंटी नहीं रहता वो कल को किस पार्टी को चुनाव लेंगे। आपने देखा होगा इस चुनाव के लोकतंत्र के प्रमाण में आज ही इनको वोट इनसे मांगते हैं, समर्थन उनको देते हैं। आज एक दूसरे को विरोध रहते हैं, फिर जब आते हैं समर्थन देने के बाद हमारे वोट का सौदा कराते हैं। हम आपसे कहेंगे 50 रुपया 100 रुपया लेके उसको वोट दिए तो आप नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि आपका वोट बहुमूल्य है, बिकाऊ नहीं है। लेकिन हम जिसको वोट देंगे क्या उस बात की गारंटी कि वो जाके समर्थन देके अपने वोट नहीं बेचेगा? वो समर्थन देके जब जो मंत्रालय लाता है, जो मंत्री का पद लाता है, क्या वो देश के विकास के लिए लाता है? वो आप भी जानते हैं, वो भी जानते हैं। उनको बड़े बड़े मंत्रालय चाहिए। क्यों चाहिए भैया? देश में विकास के लिए। मंत्रालय आएगा तो उस मंत्रालय का विकास करेंगे ना। लेकिन हकीकत क्या है ये सबको पता है। फिर भी हम ठगे जाते हैं और ठगते रहेंगे। ऐसे ऐसे लोग आएंगे, ठगेंगे और ठगने के बाद हम जैसे युवाओं को इसी तरह बेरोजगार छोड़ेंगे। अगर बेरोजगार नहीं रहेंगे तो उनके झंडे लेकर कौन दौड़ेगा? इसलिए आप अपने अधिकार को पहचानिए और आप रोजगार मांगिए। और ये लोकतांत्रिक देश का हम जो ये शक्ति होती है वह ये होती है कि अगर हम उस देश के नागरिक हैं तो हमारे लिए रोजगार का सृजन करें। रोजगार सृजन करने के लिए मनरेगा जैसी योजनाओं को बंद करके मैं ये सलाह दूंगा कि वो एक बड़ी बड़ी कंपनी उतने पैसे का लगाए ताकि वहां पे कंपनी में उत्पादन भी हो, देश में दूसरे देश में बिके, वहां से फॉरेन करेंसी आए, देश की करेंसी बढ़े, देश के युवाओं को रोजगार मिले और इस तरह भारत में कई कंपनियां बनती जाए। और एक समय ऐसा आए कि हम देश में रोजगार का हब बन जाए, दूसरे कंट्री वाले हमारे देश में रोजगार करने के लिए आए। ऐसा अगर देश सोचेंगे तब आप विकास के लिए आगे बढ़ेंगे। वैसे तो हम अपना खाते हैं, अपना पहनते हैं, अपना कमाते हैं, फिर सरकार की भूमिका क्या है? आपकी योजना चलने से पहले ये निर्धारित होता है इसमें किस व्यक्ति का कितना परसेंट आएगा, ऐसा लोग कहते हैं। हो सकता है मैं गलत हूँ। इसलिए इस लोकतंत्र के जो चुनाव है, इस चुनाव में आप जागिए, आप उनसे सवाल करिए, आप उनसे पूछिए। जब वोट मांगने आए बस उनसे ये पूछिएगा, आप दोबारा आपके दर्शन कब होंगे? क्या आप दोबारा दर्शन देने आएंगे? क्या 5 वर्ष के बाद पहले आप इस जमीन पर फिर दिखाई देंगे?
जरा आप सवाल पूछिएगा, देखिएगा क्या जवाब देता है। मैं दुर्गेश जायसवाल शिक्षक होने के नाते, मैं बेरोजगार होने के नाते, मैं इस बेरोजगारी का दंश झेल रहा हूँ। मैं तो पढ़ा रहा हूँ, मैंने स्रोत बना लिए, लेकिन आप भी जागिए, आप भी कुछ देश के हित के लिए करिए, आप भी अपने रोजगार के लिए खुद से मेहनत करिए। इनके भरोसे रहेंगे, आपके लिए रोजगार के साधन नहीं, आपके रोजगार के साधन छीन लेंगे। अगर आपने घर में कुछ कमा के रखे हैं तो वैकेंसियां निकालेंगे 400-500, इतनी फीस रखेंगे ताकि घर का कमाया हुआ पैसा उनके खाते में डाल कर आए। और वो फिर क्या करेंगे, वे उनकी सिलेक्शन करेंगे जिनके पास पैसे होंगे, जिसे आप कहते हैं पेपर आउट होना। तो इसलिए सरकारें कोई भी बने, इतिहास गवाह है भारत का, सबने अपना देखा है, किसी ने देश का नहीं सोचा है। और अगर यही हालत रहेगा तो भविष्य मेरा देश, कभी कभी लगता है कि कभी ऐसा दिन ना जाए अंग्रेजों से बदतर, हमारा जो अंग्रेजों के समय जैसा देश था उससे बदतर स्थिति ना हो जाए। इसके लिए आपको अपने अधिकार के प्रति, अपने सम्मान के प्रति खुद से जागना होगा और आपको अपनी सरकार से यह गुहार लगानी पड़ेगी, आपको आपका अधिकार दे, आपको रोजगार दे, आपको अच्छी शिक्षा दे, आपका अच्छा स्वास्थ्य दे, बिजली दे, पानी दे, सड़क दे। और आपको पता है प्राइवेटीकरण इतना ज़्यादा होता जा रहा है ताकि हम आप उनको पैसे दें। आखिर हमारे टैक्स का पैसा कहाँ जाता है? क्या कभी आपने पूछा? हमारे टैक्स का पैसा से लोग चुनाव प्रचार के समय भी एसी लगाकर घूमते हैं। वो हमारा पैसा है, आपका पैसा है, जनता का पैसा है, जिस पर वो आज भी उड़ते हैं। इसलिए शायद मैंने बहुत ज़्यादा जाने जाने बोल दिया। यदि आप किसी को भी मेरे बात का किसी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष से किसी प्रकार का ठेस लगाओ, हम क्षमा चाहते हैं और हम ये कहेंगे कि आप मतदान जरूर करिएगा, आगामी खुद मतदान करिएगा, लोग मतदान के लिए प्रेरित करिएगा, क्योंकि आप जैसे लोग ही इस देश के भविष्य हैं और आप ही भविष्य निर्धारित कर सकते हैं। आपका जो मतमूल्य है वो आगामी देश का भविष्य है और वह उसी की नींव पे आपका देश टिका हुआ है। तो इस नींव को आप मजबूत करिएगा, मतदान जरूर करिएगा और एक बेरोजगार होने के लिए जब भी करिएगा देश में, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी पार्टी का नेता हो, जब भी आए आप उन्हें अगर ट्वीट करना है तो बस ये ट्वीट करिएगा, जस्टिस फॉर बेरोजगार, अनएम्प्लॉयड। तो बस आपको अगर न्याय चाहिए तो एक बेरोजगारी चाहिए, आपको एक रोजगार चाहिए, बाकी आप उस योग्य हैं कि आप अपने लिए रास्ते खुद बना लेंगे। इसलिए रोजगार मांगिए और ये सरकार से गुहार लगाइए, सरकार से इस बात को कहिए कि जब पेपर बनाए तो इस बात का विशेष ख्याल रखें कि इसमें बेरोजगार ठगे ना जाए, क्योंकि वह इस तरह से हरकतें करते हैं कि हर बार बेरोजगार ठगा जाता है और यही हाल रहेगा तो देश का भविष्य कैसा होगा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और स्वतंत्र हैं आप, जिसे चाहें उसे वोट करिएगा, जिसको आपका दिल की आवाज़ आए उसे मतदान करेगा। मुझे ऐसा कहने का कोई अधिकार नहीं है आप किस व्यक्ति को मतदान करेंगे, लेकिन मतदान जरूर करिएगा, ये मैं आपसे कहूंगा और आप करिएगा और सभी को मतदान के लिए प्रेरित करिएगा और एक अच्छी सरकार, एक अच्छा सांसद चुनकर भेजिएगा जो आपके बीच आए, आपके बीच रहे और आपके लिए कुछ भी जो नियम बनाए आपके लिए बनाए, अपने हित के लिए ना बनाए। इतिहास गवाह है, लेकिन अभी तक जितने लोगों ने, जितने भी हुए, चाहे वह राज्य की सरकारें हो चाहे केंद्र की हो, सभी ने अपना ही देखा है, राज्य का देश का भला नहीं देखा। चलिए इसी के साथ हम अपनी बात को विराम करते हैं। जय हिंद, जय भारत।